हेलो दोस्तो स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल में दोस्तो आज मैं मोटा होने की पांच सबसे असरदार और अच्छी दाओं के बारे में बताने वाला हूं दोस्तो बहुत से लोग मोटा होना चाहते हैं पर दोस्तो सवाल ये है कि मोटापा होना अच्छा होता है या हल्दी होना अच्छा होता है दोस्तो जो लोग ज्यादा मोटे होते हैं उन्हें बहुत सारे हल्थ प्रॉब्लम होते हैं जैसे high blood pressure, high cholesterol, diabetes, heart disease, gas जैसी कई सारी बिमारिया हो सकती हैं इसलिए दोस्तो आप ज़्यादा मोटापा बढ़ानी की नहीं बलकि healthy होनी की सोचें दोस्तो जो लोग बहुत ही ज़्यादा पतले हैं वो चाहे जितनी भी दवा या सप्लिमेंट ले लें मगर बिना अच्छे खाने के वो फिट नहीं रह सकते हैं इसलिए दोस्तो सबसे पहले अपने diet को अच्छा कीजिए दोस्तो बहुत से लोगों में भूख ना लगने की समस्या होती है उनको कुछ भी खाने का मन नहीं करता है इससे वो और कमजोर हो जाते हैं उनको आलस आने लगती है कुछ भी करने का मन बिल्कुल भी नहीं करता है इसलिए दोस्तो आज मैं पांच ऐसे अयरुवेदिक सप्लिमेंट के मारे बताने जा रहा हूँ जो एकदम नेच्रल होती है जिसका कोई भी side effect नहीं होता है जिसका सिवन करके आप healthy और just body बना सकते हैं इससे आपका वजन बहुत ही जल्दी बढ़ जाएगा हाँ दोस्तो इसके साथ साथ आपको healthy भोजन लेना बहुत ही जरूरी है तो दोस्तो सबसे पहली दवा है Good Health Capsule दोस्तो ये डाक्टर विश्वास कंपनी की ब्रैंड है ये पचास का एपसूल की एक दिब्बा होता है जिसकी MRP 232 रुपे होती है ये आपको किसी भी medical soap या chemit soap पर आसानी से मिल जाएगा इसे आप online भी खरीच सकते हैं इसके composition में दोस्तो असुगंधा, दरक्षा, ब्रहमी, एष्टमधू, संखपुस्पी, ब्रिंदा, गोख्छुरूर और आमला होता है दोस्तो ये आयरवेदिक हर्प्स होती हैं जो आपके health का ख्याल रखती हैं एक भूग बढ़ाने के साथ साथ वधन बढ़ाने का काम करती हैं आपकी liver को मजबूत करने का काम भी करती हैं जिससे आप healthy रहते हैं आप इस capsule को सुबा साम खा सकते हैं एक capsule सुबा और एक capsule साम को दोस्तो फर्क आपको 7-8 दिन में दिखने लगेगा दोस्तो दूसरे नंबर पर है पाउरूस जीवन capsule दोस्तो इसे देवफार में सी कमपनी दोरा बना जाता है ये एक इस्टेब में 10 capsule आता है जिसकी MRP 37 रुपे होती है ये आपको किसी भी medical soap या chemit soap पर आसानी से मिल जाएगा इसके composition में अर्जुना, लॉंग, अदरक, शिलाजीत, लाव भसम, बंग भसम, अस्वगंदा हामला जैसी चीजे मिली हुए होती है दोस्तों ये आपको body को healthy रखने और energy से भरपूर रहने में मदद करती है ये 100% आयरुवेदि मेडिसीन है जिसका कोई भी side effect नहीं होता है दोस्तों ये डाबर कमपणी द्वारा बना जाता है ये एक इस्टिप में 10 कैपसूल आता है जिसकी MRP 65 रुपए होती है ये आपको किसी भी medical soap या chemit soap पर आसानी से मिल जाएगा इसके composition में दोस्तों असुगंधा 300 mg होता है जो आपके stress को दूर करता है थकान को मिटाता है कमजोरी दूर करता है और आपको healthy रखता है ये पूरी तरह से आयडवेदिक कैपसूल होता है इसका कोई side effect नहीं होता है अब बात करते हैं इसके dose की तो इसे आप एक कैपसूल सुबा और एक कैपसूल साम को खाना खाने के बाल ले सकते हैं इसे आप दूद के साथ लेते हैं तो बहतर जड़ मिलता है चवथे नंबर पर आता है स्वास्त वर्धक कैपसूल दोस्तों इसे Sun India Pharma Company दोरह बना जाता है ये एक इस्टी में 20 कैपसूल आता है जिसकी हमार पर 80 रुपय होती है ये आपको किसी भी मेटिकल इस्टोरिया कैमिट्स हो पर आसानी से मिल जाएगा दोस्तों इसके कमपोजिशन की बात करें तो इसमें कसनी, कंटकरी, अरजुना, भंग भसम, सिलाजी, सफेद मूसली, सोट, भिंगराज, गिलोय, जाबित्री, जाएफल, असुगंधा जैसी चीजे मिले होई होती है ये पूरता नेचरल होती है जिसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है ये पेट को हिल्दी रखती है, भूग को बढ़ाती है आपको हिल्दी रखने का काम करती है इसके डोज की बात करें तो रोज आप इसे एक कैप्सूल, सुबा और एक कैप्सूल साम को ले सकते है पाचवे नमबर पर आता है पतंजली असुगंधा कैप्सूल दोस्तो ये कैप्सूल मार्केट में बहुत ही पॉपलर है एक कैप्सूल में दस कैप्सूल आता है जिसकी हमार पर पर पचीस रुपे होती है ये आपको पतंजली स्टोर पर आसानी से मिल जाएगी इसे आप मेटिकल स्टोर से भी खरीच सकते हैं इसमें असुगंधा 390 मिली ग्राम होता है ये थकान, सामानी कमजोरी, गैस्ट्रिक प्रोब्लम, मसल्स में बीकनेस, अर्थराइटिस, दर्द जैसी समास्याओं में फाइदे मन्द है ये सरीर की कोशकाओं को एनरजी देता है आप इसे एक कैपसूल दिन में एक बाल ले सकते हैं दोस्तों ये पूरी तरह से नेजरोल होता है इसके कोई भी साइड़ डिफेक नहीं होते है दोस्तों ये थे 5 आयर बेदिक दवाओं के बारे में जानकारी दोस्तों जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो के लाइक जरूर करें मिलते हैं नहीं जानकारी के साथ जय हिन दोस्तों